नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल हेल्प टीम चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आधार कार्ड को डाउनलोड करना सीखेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको गूगल पर जाना होगा और गूगल पर जाने के बाद आपको टाइप करना होगा यू आई डी ए आई और सर्च करना होगा। सर्च करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा यू आई डी ए आई. अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा, आपको नीचे जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गेट आधार लिखा हुआ है, इसके नीचे डाउनलोड आधार जहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ डाउनलोड आधार पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर है और आधार कार्ड नंबर के माध्यम से आप आधार कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आधार नंबर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे 12 अंकों का जो आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर नहीं है और आपके पास एनरोलमेंट आईडी है तो आपको एनरोलमेंट आईडी यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ ऊपर चौदह अंकों की जो एनरोलमेंट आईडी है वो एंटर करनी है। इसके बाद आपको यहाँ नीचे यहाँ ये जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से अपनी जो डेट है, जो एनरोलमेंट रिसिप्ट है, उस रिसिप्ट के ऊपर जो डेट लिखी हुई है वो डेट सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको यहाँ घड़ी का निशान दिखाई दे रहा है, यहाँ घड़ी के निशान पे जाकर आपको टाइम भी सेलेक्ट करना है। जो आपके एनरोलमेंट रिसिप्ट के ऊपर टाइम दे रखा है वो टाइम आपको सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप टाइम सेलेक्ट करेंगे, टाइम सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक करना है। चेक चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद ये जो आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहे हैं, ये कैप्चा कोड यहाँ पे आपको एंटर करना है। कैप्चा कोड एंटर करने के बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। मैं ये सभी डिटेल भरने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर रहा हूँ। मैंने ये सभी डिटेल भर दी है। अब मैं सेंड ओटीपी पर क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी आएगा। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर जो ओटीपी आए वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको यहाँ ये जो क्विक सर्वे दे रखा है, इसमें दोनों में से इस दो सवाल है, इन दोनों सवालों को आप सवालों के आपको जवाब देने हैं। मैं इनके सवालों के जवाब दे रहा हूँ। मैंने पहले में यस कर दिया, दूसरे में विद इन फाइव वर्किंग डेज कर दिया है। अब आपको यहाँ वेरीफाई एंड डाउनलोड यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ स्क्रीन में मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से जो आधार कार्ड है वो डाउनलोड हो रहा है। आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है। अब आपको यहाँ राइट के निशान पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों, अब आपको यहाँ जो आपका आधार कार्ड है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, इसलिए आपको आपके नाम, आधार कार्ड में जो नाम आपका है उस नाम के फर्स्ट चार जो डिजिट है वो कैपिटल लेटर में लिखने हैं। उसके बाद आपको स्पेस नहीं देना और उसके बाद आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ का जो ईयर है, जैसे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 1990 है तो आपको 1990 उसके बाद एंड लिखना है और आपको ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे आपका आधार कार्ड डाउनलोड हो जाएगा और आपके सामने आपका आधार कार्ड दिखाई देगा। अब आप यहाँ से आप अपने आधार कार्ड को प्रिंट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को आपके दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे channel technical help team channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.